जय हिंद बच्चों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। और जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ काफ़ी वीडियो साझा किए हैं और सोशलॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के बच्चों के मैसेज आ रहे थे। Social research methods and techniques ये हमारा सेकंड पेपर है और इसको लेकर के कुछ इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं साझा करूँगा। ये देखिए आप लोग, सौ नंबर का ये पेपर होगा आपका। बहुत शानदार पेपर है एक प्रकार से, बहुत अच्छे नंबर इसमें आते हैं। पहली बात मैं आपको बता दूँ। और दूसरा एक चीज़ और मैं आप सभी को शेयर करना चाहूँगा कि इसके कुछ चीज़ें हैं जो मैंने आप लोगों के साथ साझा कर रखी हैं इस पेपर की, तो वो आपको मिल जाएंगी यदि आप देखोगे तो यूट्यूब पर। मैं यहाँ पर मोटा मोटा जो है जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो बता दूँ। और दूसरा देखिए, होम असाइनमेंट को लेकर के मैं एक अलग से वीडियो में बना चुका हूँ, कैसे बनाना है, हर पेपर का अलग बनेगा, ये भी मैं बता चुका हूँ। तो कोशिश मेरी यही है कि मैं धीरे धीरे आप लोगों के साथ सारी चीज़ें साझा कर दूँ। आप लोग यदि होम असाइनमेंट को लेकर के डिटेल्स में वीडियो चाह, चाहते हो तो DS educator Telegram group join कर लो आप लोग। मैं उसमें बहुत जल्दी जो है पूरी सब्जेक्ट वाइज विधि और टॉपिक आप लोगों के साथ साझा कर दूंगा। देखिए, सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ यूनिट वन से। और देखिए, पचास नंबर का आपके होम असाइनमेंट है, कम नहीं है, और इसकी मेरिट में नंबर जुड़ते हैं, यानी परसेंटेज में नंबर जुड़ेंगे, तो होम असाइनमेंट जमा कराना बेहद ज़रूरी है। देखिए, सीधा सीधा यहाँ पर basic elements of research unit one में से हम लोग देखेंगे तो बेसिक एलिमेंट्स ऑफ रिसर्च में से आ, शोध की परिकल्पना क्या है या शोध की अवधारणा क्या है। और इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि एक तो हाइपोथेसिस के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, परिकल्पना और परिकल्पना के चरण और मेथड्स। तो ये परिकल्पना के मेथड्स, परिकल्पना के प्रकार, एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है। दूसरा ये है जो वैज्ञानिक विधियाँ हैं जिनमें एक्सप्लेनेशन और जनरलाइजेशन जो थ्योरी है, इसको आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ें। व्याख्यात्मक विधि और सामान्यकरण की विधि, ये दोनों में से भी एक क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ से क्वेश्चन बनता ही है। एक क्वेश्चन टाइप ऑफ रिसर्च की बात करें तो रिसर्च के प्रकार क्या क्या है, और इसमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है कि सोशल रिसर्च और सोशल सर्वे में क्या अंतर है। सामाजिक शोध और सामाजिक सर्वेक्षण दोनों में क्या क्या अंतर है। तो शोध और सर्वेक्षण में अंतर जो है आप लोगों से पूछा जा सकता है। आ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक आगमनात्मक और निगमनात्मक पद्धति में क्या अंतर है, आगमनात्मक और निगमनात्मक। इंडक्शन और डिडक्शन मोस्टली स्टूडेंट्स इसके बारे में जानते हैं। अब हम लोग बात करें रिसर्च डिज़ाइन की। तो रिसर्च डिज़ाइन पहले तो होता क्या है, इसके बारे में पूरा पढ़ें। शोध प्रारूप, शोध प्रारूप क्या होता है और अब शोध प्रारूप में आप लोगों को कौन-कौन सी चीज़ें जो देख लेनी चाहिए वो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। देखिए शोध प्रारूप में एक तो एक्सप्लोनेटरी और एक डिस्क्रिप्टिव, ये दोनों को आप लोग अच्छे से देखें, और एक जो है एक्सपेरिमेंटल, ये तीनों को यहाँ से आगे से पढ़े और उसके बाद जो है प्रॉब्लम ऑफ एक्सपेरिमेंटल स्टडीज, ये ज़रूर आप लोग पढ़ के जाएं। यानी एक प्रकार से जो आपके प्रयोगात्मक अध्ययन होता है, एक्सपेरिमेंटल स्टडीज होती है सामाजिक अनुसंधान में, उसमें क्या-क्या समस्याएं आती है, तो ये क्वेश्चन यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, इसको आप लोग बहुत अच्छे से रीड करके जाएं। यदि हम लोग बात करें फोर्थ यूनिट की, तो measurement and scaling in social research, तो इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। देखिए एक तो मेजरमेंट यानी मापन क्या होता है सोशल रिसर्च का, आ, उसमें कौन-कौन से लेवल होते हैं, कौन-कौन से उसके मापक हैं, आ, उसमें ऑपरेशनल रिसर्च और इसके साथ उसमें कौन-कौन से प्रॉब्लम्स होती हैं। आ, एक क्वेश्चन तो यहाँ से आता ही आता है, तो एक क्वेश्चन आप यहाँ से देख सकते हो। आ, एक तो मापन, मापन में कौन-कौन सी समस्याएं हैं, कौन-कौन से उसके लेवल हैं। यदि मैं बात करूँ अब स्केलिंग की जो टेक्निक्स है ना, यहाँ बिल्कुल दी हुई है, जैसे थ्रेस्टॉन की दी हुई है, लिंकर्ट की दी हुई है, गुटमैन की दी हुई है। आप लोग देख लेना कि पिछले साल क्या पूछा गया है, तो उस हिसाब से आप लोग पढ़ लेना, लेकिन थ्रेस्टॉन और गुटमैन को बहुत अच्छे से रीड कर लेना। और रिलायबिलिटी और वैलिडिटी में क्या अंतर है ये यहाँ से आप लोग थोड़ा सा देख सकते हो। विश्वसनीयता और वैधता जो है शोध में क्या होती है। इसके बाद टेक्निक्स ऑफ डाटा कलेक्शन, अब यहाँ से देखिए आप लोग ऑब्जर्वेशन यानी अवलोकन, और अवलोकन के कुछ प्रकार हैं यहाँ पर, जैसे एक तो ये बहुत ज़रूर आप देख लेना, पार्टिसिपेंट एंड नॉन पार्टिसिपेंट यानी सहभागी और गैर सहभागी अवलोकन, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया, आता है। और इसके अलावा इंटरव्यू शेड्यूल क्या होता है, ये यहाँ से भी एक क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। तो मेरा ये मानना है कि यदि दोनों टॉपिक आप लोग कर लेते हो, संभागी और गैर संभागी, और इसके बाद साक्षात्कार और अनुसूची, तो आपका क्वेश्चन यहाँ से बैठ जाना चाहिए। तो ये काफ़ी एक महत्वपूर्ण सी चीज़ें हैं। यदि बात करें कंटेंट एनालिसिस की, तो कंटेंट एनालिसिस जो है वो मैंने इसका, इसके ऊपर पूरा वीडियो बना रखा है। ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, इसको भी आप लोग यहाँ से देख लेना। आ, क्वेश्चनेयर क्या होता है, क्वेश्चनेयर के प्रकार और इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज, यानी प्रश्नावली, इसके प्रकार और इसकी लाभ और हानि, ये भी आप लोग देख लेना। तो ये इतना आप लोग देख लोगे तो मेरे हिसाब में आपका पेपर ठीक ठाक हो जाएगा और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोग के यूज़फुल रहेगा। बाकी सब्जेक्ट के भी मैं आज जो है साझा कर दूंगा। Thanks to all of you.